आप सबी लोगों का वैलकम करते हैं गार्डनिक बोई यूटूब चैनल पे आपका अपना चैनल तो फ्रेंस आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही लखी प्लांट पे जिसका नाम है एरो केरिया इस प्लांट को अगर आपने लगा लिया ना तो आपके घर में पैसे की कमी नहीं होने वाली है कहा जाए तो पैसे लगने वाला पेड है ये अब इसके फाइदे मैं आपको भी गिना देता हूँ कि इसके लगाने के क्या क्या फाइदे हैं अगर आप इसको घर पे लगा लेते हैं अक्सर हमारे को या हमारे घर को नजर लग जाती है बहुत जल्दी उसके लिए हम क्या करते हैं नीवू मीर्च वगेरा लटकाते हैं तो वास्तु सास्त के हिसाब से इस प्लांट को जो इसका नाम एरो केरिया है और जाता है नरसरी पे क्रिसमिस ट्री के नाम से भी जानते हैं तो इस प्लांट को बहुत ही लखी माना गया है इस प्लांट को अगर आप अपने गेट पे जो आपका में गेट होता है जब हम अपने घर के बाहर या अंदर जाते हैं उस जगे पे अगर इसको लगाते हैं इसके दो प्लांट तो बहुत ही सुप माना जाता है आप अगर अपने घर से निकलते हों और जब आप बहुत अच्छे मूर में निकलते हों रास्ते में आपको या आपके ओपिस में आपको मतलब पुरा दिन खराब हो जाता तो ये प्लांट जो है बहौत थी सुब माना गया है आप अपने जब भी अपने गेट से बाहर निकलेंगे और इस पे नजर जब आपकी पड़ेगी ना तो आप पूरा दिन एकदम लक्की होने वाला है ये प्लांट मैं दो ले जाने वाला हूँ तो मैंने क्यों ना आपके संग सेर किया जाए और अगर आप इसकी जो केर चाहते है कि इसको हम कैसे इसकी केर कर सकते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बता देना तो मैं इस पे एक सेपरेट वीडियो बना तुका फिलाल इस वीडियो में मैं आपको बता देता हूँ उसकी छोटी छोटी बात है जिनका आप ध्यान रखे अगर आपने ये प्लांट लगा रखा है तो इसकी क्या क्या केर कर सकते हैं पहली बात अगर इसको आप नरसरी से बाय करते हैं क्रिस्मिस ट्री के नाम से तो फ्रेंस आप इसकी देख लें इसकी लीव ड्राइन ना हो और इस पर ओबर वाटरिंग ना करें ये देख सकते हैं इसकी मिट्टी और अगर आप मिट्टी के गमले में लगाए तो आपके लिए बहुत ही अच्छा होने वाला है क्योंकि ये प्लांट की जब लीव अग अगर इसकी लीव सूखे ना एकदम आप ग्रीन प्लांट होना चाहिए अगर इसकी लीव सूख रही है तो समझ लिए आपके घर पे कोई संकट आने वाला है तो ये आप ख्याल रखिए कि इसको आपको हरा भरा रखना है और इसको हो सके तो आप जैसे हम लोग डेली नहा है आप तो फ्रेंस ये वीडियो आपको कैसे लगी अगर आप पार्ट टू चाहते तो हमें कमेंट करके बताएं जल्दी आपसे मुलाकात होती एक नेस्ट पीडियो में तब तक मुझे दीजिए इजाजत